ये सदन 1975 में देश में आपातकाल इमर्जंसी लगाने के निन्ने की कड़े शब्दों में निन्दा करता है। इसके साथ ही हम उन सभी लोगों की संकल्फशक्ते की सराना करते हैं जिनों ने इमर्जंसी का पुनजरो गिरोट किया, अबुकू संगर्श किया और भारत के लोकतंत की रक्षा का दायत निभाया। भारत के इतियास में 25 जून 1975 के उस दिन को हम हमेशा काले अध्याय के रूप में जाना जाएगा। इस दिन तदकालिन प्रधानमंती स्रिमती इंगरा गांधी ने देश में इमर्जंसी लगाई और बाबा साब अंबेट कर दारा निर्मित सवीधान पर प्रचन प्रहार किया था। भारत की पैजान पूरी दुनिया में लोगतंत की जन्नी के तोर पर है। भारत में हमेशा लोगतंती मुल्यों और वास्वात का समर्दन हुआ हमेशा लोगतंती मुल्यों की शुरुक्षा की उन्हें हमेशा प्रोसाइद किया गया है। ऐसे भारत पर स्रीमती इंद्रा गांदी द्वारा ताना शाही ठोप दी गई, भारत के लोगतान्तिक मुल्यों को फुटला गया और अभीवेक्ती की आजादी का गला गोटा गया। इमर्जेंसी के दोरान भारत के नागरिकों के अधिकार नश्ट कर दिये गए, नागरिकों से उनकी आजादी छिन दी गई, ये वह दोर था जब विपक्ष्य मेताओं को जेल में बंद कर दिये गया, पूरे देश को जेल खाना बना दिया गया। तबकि तानाशाई सरकार ने मीडिया पर अनेक पावंद्या लगा जी गई थी, न्याए पालिका की सोतंता पर अंकुष लगा जिया गया था, इमर्जेंसी का वो समय हमारे देश के हितियास में अन्याए काल का एक काला खंड था। इमर्जेंसी के इस काले खंड में कांग्रेश की तानाशा सरकार के हातों अपनी जान गवाने वाले भारत के से करतेवनिश्ट और देश में प्रेम करने वाले नागरिकों की स्मुति में हम साथ दो मिनिट का मौन रखते हैं आप स्थीफित के अब करते हैं आप स्थीफित करते अदम स्थीजिए गावि स्थीफित सत्थीट आप सम्साल्च आपफ इा जाप झालया है आएhem